कारेक्रम पूरा देखिए और कारेक्रम को थोड़ा विस्तार दीजिए उच नीच का भेदन माने वही स्रेष्ट ग्यानी है दयाधर में बसता हो जिसमें वही स्रेष्ट प्राणी है छत्रिये वही बसता हो जिसमें निर्भैता की आग और सबसे स्रेश्ट वही ब्रह्मण है जिसमें हो तपत्याग प्रेदर्शकों नमस्कार महा कभी रामधारी शीह दिंकर के द्वारा रचित रश्मीर थी जिसमें करण की महिमागाई है उसकी वीरता का वक्षान किया गया है वहां से मैंने ये श्लोक लिया था या ये पंग्ति ली थी इनका अध्ययन कर लेने से ये जो हमारे पास समस्त महा काभ्या हैं इनका अध् अभ्यास कर लेने से हमें उर्जा मिलती है आप बड़े बड़े व्यक्तियों का जब साक्षातकार सुनते होंगे उनका इंटर्व्यू शेशन सुनते होंगे तो वो कहीं न कहीं इन महाकाब्यों का या ऐसे धर्म ग्रंतों का जरूर वरणन करते होंगे या जरूर बताते हों और अपने अंदर अस्मित उर्जा को संचित करके रखना है प्रतिदिम के कारियों को करने के लिए तो इन महा काब्यों को जरूर उतारिए और उनका अभ्यास करिए। प्रेदर्शों को पिछले दो दिनों से हमारा जो कारिक्रम है वो यद्यो पवित को लेकर जारी है। अध्यान में लाया था जिसमें द्विज क्या होता है ब्रह्मण और छत्रिये वैश्यवरणों को क्या क्या चीजें करनी चाहिए यग्यो पवित से सम्मंधित उसके नियम क्या है कौन-कौन से नियमों का पालन करना चाहिए इसके बारे में चर्चा करी थी। आज उस शेशन का यग्यो पवित के जो हम कारेकरम को बना रहे हैं उसका ये आखिरी कणी है जिसमें हम कुछ तमाम छोटे-छोटे सवालों को शामिल करेंगे जो हमारे दिमागों में हमेशा यग्यो पवित को ले करके आमधारणाय चलती रहती हैं। प्रियदर्शो को आज जिस चीज की हमें सबसे ज़्यादा अवशक्ता है वो ये है कि हम अपने शंसकारों को छोड़े नहीं उसे पकड़े रहें और कहीं न कहीं ये हमें मजबूती प्रदान करते हैं और हमें हमारे लक्षों के प्रती जागरित करते हैं। आगे बढ़ते हैं और मैं इस कार्यक्रम में आपको 5-6 सवालों को शामिल करूँगा और जो हमारे दिमाग में हमेशा आए दिन यग्योपवित को ले करके बनते रहते हैं। जनेव की लंबाई कितनी होनी चाहिए। वो बिभिन वर्णों के लिए उसमें क्या निर्धारन किया गया है कि ब्राम्भणों के लिए कितना होना चाहिए। छत्री के लिए लंबाई होनी चाहिए कितनी और वैश्यों के लिए कितनी लंबी जनेव होनी चाहिए। प्रिय दर्शकों को देखिए, यग्डियो पवीत जो है, वो ब्रामणों के लिए 90 उंगल लंबा होना चाहिए, मतलब उसकी लंबाई जो है वो 90 उंगली इस तरह से करके इसको 24 बार, यानि कि 24 चोग का 90 होता है, ये 90 उंगली लंबी होनी चाहिए, साथी साथ इसमें छत्र वैश्यों के लिए उसमें उंगली की लंबाई अठासी उंगल लंबी होनी चाहिए अठासी उंगल लंबी और वैश्यों के लिए अश्य उंगल लंबी होनी चाहिए अब उसमें बात आती है कि सुत्र कितने होते हैं मैंने बताया था सुत्र तीन हैं और उन तीन सुत्रों मे नौ तंतु हो जाते हैं, एक सुत्र, यानि कि तीनों सुत्र, तीन धागे, तीन धागे, ब्रंभा, विश्णु और महेंस, उन तीनों सुत्रों को अगर आप ध्यान से देखें, तो जनेव में तीन तंतु हो जाते हैं, एक सुत्र में, यानि कि वो तंतु, मैंने उसके बारे चीजों के द्योतक होते हैं, वो मैंने कल बता दिया है, या यह कह शकते हैं कि अब अगला जो सवाल आता है, वो यह है कि इसमें गाठे कितनी होती हैं, प्रेदर्सकों जन्यों में पांच गाठे होती हैं, जो मैंने कल नहीं बताया था, वो यह है कि धर्म, अर्थ, काम, मोक् तब अगला जो सवाल मैने लिखा है वो ये लिखा है कि जोडा जनेव क्या होता है प्रियादुर्शकों जब हमारा वीवा नहीं नहीं होता है तब हम सिर्फ तीन सुत्र वाले जनेव धारन करते ह investigations ही लेकिन जैसे ही हमारा विवा हो जाता है तो चुकि पत्णियां हमारे यह सेहां श्मानेत जन्यव धारन नहीं करती है इसलिए उनके बदले तीन जन्यव और धारन किया नरिश करना और नर्चर करना चैनला जो सवाल हो जाता है क्या होता है कि यह नहिए अशुध कैसे होता है जब सनातनिय परमपरा की बात होती है तो धारन करना और उसका निर्वहन करना बहुत कठिन हो लेकिन चुकि हम कल्यूगी परंपरा में रह रहे हैं और जहां पर हम संस्कारों को छोड़ते जा रहे हैं तो फिर भी अगर हम धारन कर लेते हैं तो यहीं हमारे लिए बहुत बड़ी बात हो जाती है जनेव अशुध होता है समसान में चले जाने से जनेव अशुध होता है जनेव के हमारे शर्व से बाहर निकल जाने से जनेव अशुध होता है हमारे घुटने से जो केहुनी होती है उसे बाहर निकल जाने से या फिर कंधे से नीचे गिर जाने से अगर कभी आनायास या भू पुलबश कभी जन्यव हमारे सरी से बाहर चला जाता है बाहर निकल जाता है कपड़े उतारते वक्त या कभी भी कैसे भी तब वो जन्यव अशुध हो जाता है आपके घर में किसी व्यक्ति को मरना शोच हो जाता है या जनना शोच हो जाता है तब जन्यव अशुध हो जाता प्राया चंद्र ग्रहन या सुर्य ग्रहन में भी जनेव अशुद्ध हो जाता है और उसके बाद उसके बाद एक चीज और हो जाता है यदि आप जनेव धारन करते हैं तो प्राया ये अभ्यास करिए कि आपको मांसाहार आदी का सेवन न करना पड़े या फिर इन चीजों प अगला है कि अगाल मैंने लिखा है उसका कम से कम समय चार महीने तक अगर आप जनेव सुध है आपका तो भी चनेव के बाद बदल लेना होता है अगला जो सवाल है वो मैंने लिखा है कि अगर जनेव शरीर से बाहर निकल जाए तो क्या करें अगर जनेव शरीर से बाहर निकल जाए तो सबसे पहले तो उसको अशुद्धी का दोश लग जाता है तदू परांत आपको विभिन पूजन विधी के द्वारा उसमें देवताओं को तिस्ठित करके, उनका आवाहन करके, जनेव को पूजीत करके, फिर शे गायत्री मंत्र का जब करके, और तब जनेव को धारन करें. अब अगला जो मैंने सवाल लिखा है, वो ये लिखा है, कि जनेव पहन कर क्या क्या नहीं करना चाहिए, बहुत सारा चीज नहीं करना चाहिए, आप नहीं कर सकते हैं, जनेव का बहुत विधान है, और ये बहुत शंसकार से युक्त होती है, जूट नहीं बोलना चाहिए, प पताना जरूरी समझा साथ मांस मदीरा आदी का शेवन नहीं करना चाहिए और कई बार मैंने कहा कि हमेशा सास्त्रोक्त विधिशे और हमेशा धर्म का पालन करना चाहिए अगला जो सवाल लिखा है मैंने वह यह लिखा है कि कितनी बार जन्यू चढ़ाना होता है कान पे यहां पे जन्यू चढ़ाने का मतलब है कि अगर जन्यू हम पहने हैं धारन किये हैं तो उशे कितनी बार जन्यू कान के उपर चढ़ाना होता है जन्यू को प्रियदर्सों को प्राया लगू शंका और दिर्ग शंका के करते शमय दो बार चढ़ाना होता है जिसके पीछे वैग्यानिक तर्क भी है और वो आप जानते होंगे मैं वो नहीं बता रहा दो बार चढ़ाने से वो जो है हमें ये बताता है कि लगुश अंका के समय क्या चीजें अवशक होती हैं अब जैसे देखिए या लगुश अंका के समय अगर आपने जनिव को दाहिने कान पे चढ़ाया है तो प्राया सुद्ध जल से हाथ दोने के बाद ही फिर शे जनिव का सपर्स करें प्रेदर्शो को अगला जो एक बहुत महतोपोन सवाल है और ये बिभिन ये कह सकते हैं कि ये बिभिन पंथों को लेकर है या फिर पंथ ना कह करके इसको ये कह सकते हैं कि कई वर्सों से चली आ रही ये एक पिढ़ी को लेकर के सवाल है कि प्राया कई बार ऐस देखा जाता है कि लोगों का जनेव शंसकार उसके बिवाह में किया जाता है या फिर विभिन वर्णों के लिए जो आयू शीमा तय की गई है उसके बाद किया जाता है या कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि उस उम्र शीमा को बितने के बाद कि शिव्यक्ति का जनेव शंसक उसका दोश लगता है और यह बहुत ही गलत हो जाता है कि आप किसी भी व्यक्ति के जनेव संस्कार को उसके बिभाह में करें या फिर उसकी आयू के बीत जाने के बाद करें प्राया याद रखिए किशी भी व्यक्ति या बालक का जनेव शंसकार उसके लिए जो आयू तै की गई है उसी के अंदर करें और तभी वो व्यक्ति तेजस्वी और बुद्धिमान निकलेगा और शमाज में एक अलग भाचान और एक अलग मुकाम हासिल करेगा अब इसके कहने का मतलब यह नहीं है कि जिन्हों ने जनिव धारन नहीं किया है वो आगे नहीं जा सकते या आज तक सिर्फ वही व्यक्ति आगे बढ़ा है समाज में या उचे अस्तित्यों को प्राप्त किया है जिसने जनिव धारन किया है या नहीं किया है इसका इन सब का पालन करेंगे उश में सहायता मीलेगी और समाज में आप सब के पूजनिये हो जाते हैं अगर अपने बालक को तेजस्वी बनाना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि वो शामान्य बालकों से वो अलग करे और बिभिन्यता दिखाए वो अन्य बालकों से उचा जाए तो उसका संस्कार जो जन्यू का होता है वो पांच साल में कर देना चाहिए और ये चीजे कि हमारे यहां विवाह में जन्यू होता है हमारे यहां किसी दूसरे अब चाचा का विवाह हो रहा है तो उसमें भतीजे को जन्यू दे देते हैं बहन की शादी हो रही है तो छोटे भाई का जन्यू संसकार कर दिया जाता है ये होशकता है सही हो आपके नजर स लेकिन सास्तर के नजर में ये चीजे गलत हैं अगला ये मैंने कुछ सवाल लिखे हुए थे ये सवाल जो छोटे सवाल थे मेरे दिमाग में वो आया था वो मैंने इस कार्यक्रम में सामिल किया है एक चीज बताना चाहूंगा कौन जाने हमारी संस्कृति में हमारे संस्कारों में कौन सा बालक क्या लेकर आया है या क्या चाहता है हो शकता है अगर वो विकास न कर रहा हो तो कहीं न कहीं उसमें उसके संसकार की कमी खल रही हो या फिर उसका प्रारब्ध संसकार को मांग रहा हो और हम उसे न दे रहे हो याद रखिएगा अगर हम एक स्रिस्ट मता- पिता बनना चाहते हैं, और अपने संतती को उची मुकाम देना चाहते हैं, समाज में उसे सबसे अलग रखना चाहते हैं, उसे हर एक संसकार से पोशित करिए, हर एक संसकार से उसे शुपोशित करिए, उसको हर एक संसकार से विभूशित करिए, फिर देखिए उसके अंदर म प्रेरना का काम करेगा. आप नहीं कर रहे हैं. इसलिए आपकी शंत्त्ती नहीं कर रही है. प्राया आपने कई बार ऐसा देखा होगा, या फिर आज कल के बारे में, ये चीज़े सामान ने हो जाती हैं, कि हमारे मातापिता जब बड़े होते हैं, तो हमारे द्वारा हर एक निर्णय हमारे लिए हर एक निर्णय हमारे माता पिता के द्वारा लिया जाता है चाहे वो किसी भी सेक्टर का हो किसी भी छेक्टर को ले करके हो उसमें उनकी प्रधानता ज्यादा होती है जब हम बच्चे होते हैं और हमें निर्णाय लेने का अधिकार नहीं होता है तब हमारे हर एक कारे के लिए हमारे माता पिता निर्णाय लेते हैं लेकिन समझने वाली बात ये है कि जैसे ही हमारे माता पिता विर्ध हो जाते हैं तब उनके हर एक कारे के लिए हम निर्णाय ल कौन सी चीजे नियम्त से करनी हैं, उन्हें कब जागना है, कब शोना है, कब निंद लेनी है, कब टहलने जाना है, कौन सा भोजन करना है, उनके स्वास्त के लिए कौन सी चीजे हानिकारक हैं, ठीक इसी तरह से, अगर आप एक माता पिता हैं, और अपने बच्चे को चाहते ह है कि वो संसकार से युक्त हो, तो उसे संसकार से युक्त बनाने के लिए, जो करमशफ संसकार दिये गए हैं हमारे भारतिये परमपरा में, हमारे सनातनी परमपरा में, हमारे पुर्वजों के द्वारा, उसका पालन करने के लिए उससे जरूर बताएं, ऐसा कर लेने से वो पुस्थ हो जाता है और अन्य वालोकों से उसका विकास जो है वो तिप्रगती से होने लगता है भासनवाजी बहुत हो गई आज के कार्यकरम के लिए इतना ही अगर आपको फिर भी कोई सवाल होता है बचता है जरूर लिखिए निशन्देह लिखिए हम उसका जरूर पालन करेंगे और उसको जरूर बताएंगे अगले कार्यकरम में आपको मैं बता दूंगा आपके नाम के शाथ कि आपने कौन सा सवाल पूछा है और किश व्यक्ती ने ये सवाल पूछा है अगर कोई भी सवाल बनता है जरूर को देजिए हमें आपके शवालों का इंतिजार रहेगा प्रियो दर्शु को का कार्यकरम का करते हैं तब तक के लिए इजाज़त दीजिए नमस्कार